दोस्तों, जिस उम्मीद से आपने इस वीडियो के थंबनेल के ऊपर क्लिक किया है, सबसे पहले हम आपके उम्मीद पर इस वीडियो का इंट्रो आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पे देखिए फोटोशॉप हमारा खुला हुआ है। इस फोटोशॉप के अंदर मैं अपना फोटो को एंटर करता हूँ। तो दोस्तों फोटो ओपन करने के बाद यहाँ पर साइड में आप Action File को देख रहे होंगे। इस Action File की मदद से हम सबसे पहले इस फोटो का Background को रिमूव करते हैं। देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर क्लिक किया और क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमारा Background Remove हो गया है। उसके बाद दोस्तों इस फोटो के Background में मैं एक सॉलिड कलर लगाता हूँ। सॉलिड कलर यानी प्लेन कलर। जैसे ही मैं क्लिक करूंगा यहाँ पर प्लेन कलर ऐड हो जाएगा। उसके साथ दोस्तों मैं चाहूँ तो जो इसके पीछे Background था उस Background को हम ब्लर कर सकते हैं सिंपली वन क्लिक में। जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ देखिए ब्लर का ऑप्शन ओपन हो चुका है और यहाँ पर मैं ब्लर को अपने इंटेंसिटी के हिसाब से बढ़ा या फिर घटा सकते हैं। दोस्तों उसके बाद प्लेन कलर सेट होने के बाद यहाँ पर मैं चाहूँ तो इसको एक क्लिक में passport size photo में कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अलग अलग कई तरह के पासपोर्ट साइज को कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे साइज दिया गया है। तो मैं यहाँ पर किसी एक साइज के ऊपर क्लिक करता हूँ, लाइक जैसे कि ए फोर साइज के 32 फोटोज यानी कि 32 फोटो। इसके ऊपर जैसे ही क्लिक किया एक क्लिक में यहाँ पे पूरे सीट में 32 फोटो बनके तैयार हो चुका है। उसके बाद दोस्तों लास्ट क्लिक यानी कि चौथा क्लिक, तो चौथे स्टेप में दोस्तों यहाँ पर हमारा प्रिंट का ऑप्शन ओपन हो जाता है। उसके बाद सिंपली हम बहुत ही आसानी से अपने प्रिंटर के अंदर इस सीट को प्रिंट कर सकते हैं। दोस्तों देखा आपने कि कितना कमाल का ये Action File है। इस Action File की मदद से आप अपने कामों को सिर्फ चार क्लिक के अंदर अपने पासपोर्ट साइज को प्रिंट आउट कर सकते हो। दोस्तों अगर आप फोटोशॉप में नए हो और अगर आपको फोटोशॉप में कम जानकारी है तो इस टूल की मदद से आप बहुत ही आसानी से अपना कामों को आसान कर सकते हो। चाहे फिर आप एक इंटरनेट कैफे चलाते हैं या फिर स्टूडियो चलाते हैं या फिर आप सीएससी केंद्र चलाते हैं या फिर आप फोटो बनाने का काम है, और अगर आप फोटोशॉप में नए हैं तो इस टूल की मदद से आप फटाफट अपना फोटो बना सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रितेश और Ritesh bnk के इस कमाल के नए वीडियोज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। अब दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दूं इस सॉफ्टवेयर के बारे में। दोस्तों इस सॉफ्टवेयर का नाम है photo magic pro tool. ये जो टूल है दोस्तों ये आपके फोटोशॉप में इंटीग्रेट हो जाता है, यानी कि ये पैनल आपके फोटोशॉप में आ जाता है और उसकी मदद से आप अपने कामों को आसान कर सकते हो। सिंपली फोटोशॉप होने से ये इस तरीका से आप काम नहीं कर पाएंगे, इसके लिए आपको इस टूल की ज़रूरत पड़ती है। तो ये जो टूल है दोस्तों वो हम लोगों का टीम मिलके इसको बनाती है और ये टूल दोस्तों हमारे पास आपको पेड मिलेगा। पहले ही मैं बता दूं तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है दोस्तों। इस टूल्स का प्राइस मात्र वन नाइन्टी नाइन रुपीज है इस दिवाली सेल के ऑफर में। वैसे तो इस टूल का प्राइस फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज है, लेकिन मैं इसको दिवाली के सेल ऑफर में सिर्फ और सिर्फ वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको प्रोवाइड करने वाला हूं। और इस टूल को डाउनलोड करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से आप इस टूल को डाउनलोड कर सकते हो। जैसे आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप हमारे वेबसाइट में चले जाएंगे। तो जैसे ही आप हमारे वेबसाइट में चले जाएंगे दोस्तों तो वेबसाइट के नीचे आप जाएंगे, वहां पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो वहां पर आपको क्यू आर कोड दिखाई देगा और उसके साथ आपको कुछ नाम, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर फिल करने का ऑप्शन मिलेगा। और जैसे ही आप पेमेंट करके आप अपना ट्रांजैक्शन नंबर वहां डाल के सेंड पे क्लिक करेंगे तो वहाँ से आपको सीधा हमारे व्हाट्सएप पे लेकर के आएगा और व्हाट्सएप पे आपको मैसेज सेंड कर देना है। आपका वहाँ पे नाम, ईमेल आईडी जो आपने डाला है वो सब डिटेल हमारे व्हाट्सएप पे चले आएंगे और वहाँ से आपको इसका डाउनलोड का लिंक मिल जाएगा और उसके बाद आप बहुत ही आसानी से इसको डाउनलोड कर पाएंगे। अब अगर आप इस टूल को डाउनलोड कर लिए हो तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इसको यूज कैसे करना है। तो सबसे पहले दोस्तों हम इसको यूज करना सीखेंगे और उसके बाद हम आपको बताएंगे कि आप इसको इंस्टॉल कैसे करेंगे। तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जब आप क्लिक करके इसको डाउनलोड करोगे, यानी कि आपको ये फाइल मिल जाएगी। तो डाउनलोड होने के बाद कुछ इस तरीके से फाइल आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर ये विनरार फाइल में है और इसको एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। माउस से जब आप राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ओपन का ऑप्शन मिलेगा और उसके नीचे आपको विनरार का ऑप्शन मिलेगा। तो विनरार पे आपको जाना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा एक्सट्रैक्ट फाइल, इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन खुल जाएगा जिसमें आपको यहाँ पे ओके का ऑप्शन पूछा जाएगा। सिंपली आपको ओके पे क्लिक कर देना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फोटो मैजिक प्रो के नाम से सेम इसी नाम से एक फोल्डर बन गया है और इस फोल्डर के ऊपर हम डबल क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको दो फाइल मिल रहा है। एक के अंदर आपको यहाँ पर सॉफ्टवेयर टूल मिल रहा है जिसमें कि लिखा हुआ मिलेगा आपको photo magic pro tool और उसके नीचे यहाँ पर फोटोशॉप डाउनलोड लिंक है। ठीक है, तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, यहाँ पर फोटोशॉप का डाउनलोड लिंक पे क्लिक करना है और यहाँ पर ये जो आपको लिंक मिल रहा है इस लिंक के ऊपर आपको क्लिक करके यहाँ पे इसको सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे कॉपी पे क्लिक कर देना है और अभी मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। क्लोज करने के बाद दोस्तों आपको अपना क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, अपने यहाँ पे सर्च बार में उस लिंक को कॉपी जो किया था आपने यहाँ पर इसको पेस्ट कर देना है और एंटर बटन को दबाना है। एंटर बटन दबाने के बाद यहाँ पर आपका देखिए ये लिंक ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है ए पी ट्वेंटी ट्वेंटी यानी कि एडोब फोटोशॉप ट्वेंटी ट्वेंटी वाला वर्जन है। तो डाउनलोड के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे आपका फाइल डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर ए पी ट्वेंटी ट्वेंटी देखिए मेरा डाउनलोड हो चुका है। मेरे पास तो डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा क्योंकि मेरे पास पहले से था, तो मैं यहाँ पे रख के आपको दिखा रहा हूँ। कुछ इस तरीके से आपको फोटोशॉप का बंडल मिल जाएगा। अब इसे भी आपको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। अब एक्सट्रैक्ट करने के लिए इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करके आपको विनरार वाले ऑप्शन में फिर से जाना है और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट फाइल का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको ओके का ऑप्शन पूछेगा, ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही ओके वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेस होगा। प्रोसेस होने के बाद यहाँ पर देखेंगे कि आपके यहाँ पर, आ, फोल्डर्स में एक और फोल्डर बन गया है जिसका नाम है ए पी ट्वेंटी ट्वेंटी। तो यहाँ पर ये विनरार फाइल से हमारा यहाँ पे फोल्डर्स बन चुका है। अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है और यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ मिलेगा एडोब फोटोशॉप ट्वेंटी ट्वेंटी, इसके ऊपर भी आपको डबल क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपका जो ये फोटोशॉप का सॉफ्टवेयर यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पर सेटअप यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको यस का ऑप्शन पूछेगा, सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर देखेंगे कि आपका यहाँ पे फोटोशॉप का इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। उसके बाद सिंपली यहाँ पर नीचे में ऑप्शन मिल रहा है कंटिन्यू का, सिंपली आपको इस कंटिन्यू वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे तो ऊपर में आप यहाँ पर देखेंगे कि इंस्टॉलेशन का यहाँ पर ये जो प्रोसेस है स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे थर्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट इस तरीका से स्टार्ट होकर यहाँ पे हंड्रेड परसेंट तक जाएगा। तो अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, मेरा यहाँ पे इंस्टॉलेशन हंड्रेड परसेंट हो चुकी है। उसके बाद नीचे में एक ऑप्शन मिल रहा है installation complete, Adobe Photoshop 2020 has been successfully installed. Simply यहाँ पे नीचे में क्लोज वाला बटन मिल रहा है, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लोज के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे वो पॉपअप आपका गायब हो जाएगा। और उसके बाद अब आपके कंप्यूटर में फोटोशॉप का 2020 वाले वर्जन जो सॉफ्टवेयर था वो इंस्टॉल हो चुका है। दोस्तों अब यहाँ पे फोटोशॉप इंस्टॉल हो चुका है, तो अब आपको इंस्टॉल करना है Photo Magic Pro Tool. इसके ऊपर भी आपको सिंपली डबल क्लिक करना है और डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक्सेप्ट एक्सेप्ट का ऑप्शन पूछेगा, तो सिंपली यहाँ पर आपको एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करना है और फिर से यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करने का ऑप्शन मिल रहा है, एक्सट्रैक्ट के ऊपर क्लिक कर देना है और यस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। और यहाँ से जैसे ही यस के ऊपर क्लिक करेंगे तो वो पॉपअप भी गायब हो जाएगा। उसके बाद अब यहाँ पर आपका फोटोशॉप 2020 इंस्टॉल हो चुका है और यहाँ पर ये जो टूल है ये टूल भी इंस्टॉल हो चुका है। चलिए मैं अपना फोटोशॉप का 2020 को ओपन करके देखता हूँ कि वो कहाँ पर दिखता है। तो यहाँ पर डेस्कटॉप में देखिए जैसे इंस्टॉल करेंगे तो इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे फोटोशॉप का 2020 वाला वर्जन आपको यहाँ पे आइकन्स दिख रहा है। इसके ऊपर आपको सिंपली डबल क्लिक करना है। तो देखिए जब आपका फ्रेश फोटोशॉप इंस्टॉल होता है तो कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देता है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिल रहा है फोटोशॉप का आइकन यहाँ पे ऊपर में, इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए फोटोशॉप का ये अंदर वाला इंटरफेस है जहाँ पे अब आप इस फोटोशॉप को यूज कर पाएंगे। तो अभी मैं इस साइड में यहाँ पे इसको क्लिक करके इस प्रकार से यहाँ पर जो ऑप्शन होता है टूल्स का, इन सभी को थोड़ा सा मैं यहाँ पे अंदर कर लेता हूँ, जो कि यहाँ पे काफ़ी बड़ा बड़ा दिख रहा है साइड से इसको इस प्रकार से। उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे विंडो वाले ऑप्शन में जाएंगे ऊपर में, और उसके बाद यहाँ पर जाने के बाद यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा एक्शन का, इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे साइड में ये एक्शन का पैनल यहाँ पे दिख रहा है। उसके बाद यहाँ पर इसको इस प्रकार से खींच के बड़ा कर लेना है, ठीक है। और बड़ा करने के बाद यहाँ पर जो ऑप्शन मिल रहा है थ्री लाइन का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर क्लियर ऑल एक्शन वाले ऑप्शन में क्लिक कर देना है। और यहाँ पे साइड में ओके का ऑप्शन पूछेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए एक्शन का पैनल के अंदर कोई भी Action File आपको शो नहीं कर रहा है। उसके बाद अब आपको यहाँ पे क्या करना है, ये जो लाइन बनी हुई इसके ऊपर आपको फिर से क्लिक करना है और नीचे में यहाँ पे ऑप्शन में जाएंगे तो यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन मिल रहा है फोटो मैजिक टूल यहाँ पे दिख रहा है, इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये जो फोल्डर्स है, ये फोल्डर्स के अंदर यहाँ पे ये Action File है, लेकिन यहाँ पर ये बटन मोड में कैसे दिखेगा, फिर से आपको यहाँ पे लाइन वाले ऑप्शन में क्लिक करना है और बटन मोड के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका ये जो Action File है वो लोड हो चुका है पूरी तरीका से। अब आप इसको यूज कर सकते हो बहुत ही आसानी से। अब चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि इस Action File की मदद से हम अपना काम कैसे करेंगे, कैसे हम इस टूल की मदद से अपने कामों को आसान बना सकते हैं। दोस्तों एग्जांपल के लिए हमारे पास बहुत सारे फोटोज़ आपको देखने को मिल रहा है। मैं यहाँ पर कोई भी एक फ़ोटो को लेता हूँ। सबसे पहले मैं Background Remove करके दिखाऊंगा। तो इस फोटो को यहाँ पर मैं फोटोशॉप में ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमारा फोटो यहाँ पे ओपन हो चुका है और यहाँ पर Action File के ऊपर आपको सबसे पहला आपको जो एक्शन मिल रहा है यहाँ पे मिल रहा है आपको वन क्लिक Background Remove, ठीक है। इसके ऊपर जैसे ही मैं क्लिक करूँगा, क्लिक करने के बाद ही यहाँ पर देखिए हमारा बैकग्राउंड गायब हो चुका है सिंपली वन क्लिक में, ठीक है। सबसे कमाल की बात यह है कि इस फोटोशॉप में आप इस Action File की मदद से एक क्लिक में बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। मैंने कुछ भी नहीं किया। चलिए मैं आपको दूसरा फोटो को ट्राई करके दिखाता हूँ। देखिए एक और फोटो है हमारे पास, तो मैं यहाँ पे इसे भी ओपन कर लेता हूँ। देखिए यहाँ पर इस फोटो को मैंने ओपन कर लिया हूँ। अब एक बार फिर से मैं यहाँ पर वन क्लिक Background Remove वाले ऑप्शन में यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही क्लिक करूँगा, क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर ये जो बैकग्राउंड है इसका, इस फोटो का यहाँ पर गायब हो चुका है एकदम से बहुत ही आसानी से। तो आप चाहो तो इस फोटो का चाहो तो आप पीएनजी भी बना सकते हो या फिर आप इसके अंदर बैकग्राउंड को भी प्लेस कर सकते हो। अब यहाँ पर अगला जो Action File के अंदर जो ऑप्शन है वो मैं दिखाता हूँ। सबसे पहला यहाँ पे बैकग्राउंड कलर है, ठीक है। तो अगर आप बैकग्राउंड यहाँ पे इसमें डालना चाहते हो कलर में तो इसके ऊपर सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओके का ऑप्शन पूछेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे कलर पैनल भी ओपन हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर यहाँ पे कोई भी कलर आप सेलेक्ट कर सकते हो अपने बैकग्राउंड्स के लिए। देखिए मैं यहाँ पे कोई भी बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर रहा हूँ तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से यहाँ पे जो कलर है वो चेंज हो रही है। तो मान के चलिए मैं कोई एक बैकग्राउंड को सेलेक्ट कर लिया और सिंपली यहाँ से ओके पे क्लिक कर दूंगा तो देखिए यहाँ पर ये बैकग्राउंड हमारा सेट हो चुका है, ठीक है। और अगर आप इस बैकग्राउंड को अब नहीं रखना चाहते हो तो यहाँ पे नीचे में मैंने एक ऑप्शन दिया है जिसका नाम है डिलीट, यहाँ पे लिखा हुआ है डिलीट। तो सिंपली यहाँ पे डिलीट फोटो लिखा हुआ है, लेकिन जैसे ही आप डिलीट पे क्लिक करेंगे तो इसके ऊपर भी काम करता है ये। उसके बाद यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा बैकग्राउंड ब्लर। तो सिंपली इसके ऊपर जैसे ही आप बैकग्राउंड ब्लर के ऊपर क्लिक करेंगे, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ये बैकग्राउंड ब्लर हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर आपको इसका इंटेंसिटी बढ़ाने के लिए यहाँ पर आपको एक रेडियस का ऑप्शन मिल रहा है। इस रेडियस वाले ऑप्शन पे इस चैनल को आगे पीछे बढ़ाएंगे तो यहाँ पर ये बैकग्राउंड आपका ब्लर होगा और कम होगा, ठीक है। तो चलिए मैं दूसरा फोटो के ऊपर अप्लाई करके दिखाता हूँ कि कैसे बैकग्राउंड इसका ब्लर होने के बाद अच्छा लगता है। तो पहले वाले फोटो को ओपन करता हूँ और यहाँ पे पहले बैकग्राउंड को रिमूव करता हूँ और Background Remove करने के बाद यहाँ पर देखिए बैकग्राउंड ब्लर का ऑप्शन है, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। देखिए कितना गजब का यहाँ पे बैकग्राउंड ब्लर हो चुका है, एकदम कोई आर्टिफिशियल नहीं है, एकदम गजब, मतलब कि एकदम से ओरिजिनल जैसे होता है ब्लर वैसा ही ब्लर हो रहा है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी इस फोटोशॉप में। ये बहुत ही ज़्यादा स्मूथली वर्क करता है। उसके बाद यहाँ पे अंडो रीडो का ऑप्शन है, यानी कि आपको अपने कीबोर्ड में कंट्रोल अल्ट जेड ये सब दबाना नहीं पड़ेगा। सिर्फ अगर आपको अंडो करना है, यानी कि पहले जैसा था वैसा करना है, तो अंडो पे क्लिक करेंगे, अंडो हो गया। देखिए इसका जो ब्लरनेस था वो हट चुका है। फिर से क्लिक करेंगे तो इसका बैकग्राउंड मैंने रिमूव किया था वो यहाँ पे आ चुका है। उसके बाद फिर से क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए जैसा था मेरा फोटो ओरिजिनल में वैसा हो चुका है। फिर से रीडो पे क्लिक करते जाएंगे तो जैसा मेरा स्टेप था वैसे ही हम वैसे ही लास्ट वाले स्टेप पे आ सकते हैं।
मतलब एक एक करके स्टेप में आगे पीछे हम करना है तो ये अंडो रीडो का हम यूज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल रहा है सेव जेपीजी, सेव पीएनजी। पीएनजी को तब सेव किया जाता है जब आपके फोटो में Background ना हो। तो अंडो करने के बाद यहाँ पे देखिए अभी हमारा पीएनजी यहाँ पे Background इसका रिमूव हो चुका है। तो इस समय में हम पीएनजी को सेव कर सकते हैं। सीधा इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पूछेगा कि आपको कंप्यूटर में सेव करना है या क्लाउड में, तो आपको सिंपली कंप्यूटर वाले ऑप्शन को चूज करना है और कहाँ पर आपको सेव करना है ये भी कह रहा है। तो इसके अंदर आपको यहाँ पे देखिए टाइप में आपको पीएनजी ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो चुका है यहाँ पे, और इसका फाइल का नाम यहाँ पे देने के बाद सिंपली सेव वाले बटन में क्लिक करेंगे तो आपका पीएनजी सेव हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिल रहा है आपको जेपीजी का, तो आप चाहो तो इसको जेपीजी में भी एडिट करने के बाद इसको सेव कर पाएंगे। तो ये तो हो गया कि इसका Background से रिलेटेड जितने भी एडिटिंग वगैरह करना होता है वो आप कर सकते हैं। उसके बाद उसके नीचे यहाँ पे मिल रहा है passport size photos के लिए ऑप्शन। तो इसके अंदर आपको कई varieties of passport size photo बनाने का अलग अलग साइज आपको मिलता है। अब जैसे कि ए फोर साइज़ के अंदर 32 फोटोज़ आप निकाल सकते हैं, या आप ए फोर साइज़ के अंदर 4 फोटो लाइन भी क्रिएट कर सकते हैं और उसके नीचे एड लाइन फोटो भी बना सकते हैं आप। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि ए फोर में 32 फोटोज़ कैसे बनाएंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर Background को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो सिंपली मैं यहाँ पे Background कलर के ऊपर क्लिक करता हूँ, ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ से कोई भी एक कलर को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और ओके के ऊपर क्लिक करता हूँ। देखिए Background आ चुका है। उसके बाद यहाँ पर जो ऑप्शन है ए फोर थर्टी टू फोटोज़, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं क्लिक करूँगा यहाँ पर एक क्रॉप का एक ऑप्शन खुल जाएगा। सिंपली इस क्रॉप बॉक्स के अंदर अपना फोटो को रखना है और इस प्रकार से रखने के बाद अपने आप कीबोर्ड में एंटर बटन को प्रेस करना है, ठीक है। जैसे ही एंटर बटन को प्रेस करेंगे देखिए यहाँ पर 32 फोटोज़ आपका बनके तैयार हो चुका है। यानी कि यहाँ पे एक लाइन में 1 2 3 4 है और उसके नीचे यहाँ पर आपको मिल रहा है 1 2 3 4 5 6 7 8, यानी कि 8 गुने अगर 4 करते हैं तो 32 फोटोज़ आपको ओरिजिनल पासपोर्ट साइज है ये, जो कि हर जगह पे यही पासपोर्ट साइज चलते हैं, ठीक है। अब चलिए आपको अगर किसी को नीड होती है कि मुझे इतने सारे फ़ोटोज़ नहीं चाहिए, मुझे 4 8 16 इस तरीक़ा से मुझे फ़ोटोज़ चाहिए, तो वो हम कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए भी एडवांस वर्जन हमने यहाँ पे इंक्लूड किया है। देखिए यहाँ पर आपको ए फोर में फोर फोटो लाइन, चार फोटो लाइन है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे फिर से यहाँ पे सिलेक्शन करने के लिए कहेगा और उसके बाद इसके ऊपर आप इंटर करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद देखिए एक लाइन में हमारा यहाँ पे चार फोटोज़ बनके तैयार हो चुका है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा, देखिए इसके अंदर ऐड लाइन फ़ोटो, ठीक है। तो ऐड लाइन फ़ोटो के ऊपर जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ पर लाइन हमारा ऐड हो रहा है एकदम बहुत ही आसानी से, बहुत ही आसानी से ऐड लाइन हो रहा है हमारा, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पे डिलीट फोटो के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इस प्रकार से डिलीट कर सकते हैं।
और उसके बाद फिर से यहाँ पे ऐड लाइन फोटो के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से हम फोटो को ऐड कर सकते हैं। उसके बाद सिंपली यहाँ से क्लोज के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर ये फोटो अभी मेरा क्लोज हो चुका है। उसके साथ यहाँ पे और भी बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि फोर सिक्स में आठ फोटो, फोर सिक्स में दो फोटो का लाइन मिलेगा। तो सबसे पहले फोर सिक्स में आठ फोटो को हम बनाते हैं, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसको बड़ा कर लेंगे क्रॉप वाला बॉक्स को, और इस प्रकार से फोटो को इसके अंदर रख के एंटर बटन को प्रेस करेंगे। तो यहाँ पे देखिए A four sorry four six size में यहाँ पे आठ फोटो बन के तैयार हो चुका है सिंपली वन क्लिक के अंदर। अब यहाँ पे इसको मैं डब्लू से यहाँ पे क्लोज करता हूँ, कंट्रोल डब्लू करके। और यहाँ पे देखिए जैसे कि पासपोर्ट साइज मेरा क्लोज हो जाता है तो बैकग्राउंड में जो मैंने एडिट की है फोटो वो हमारे पास रहता है, ठीक है। बार बार आपको पूरा आपको काम नहीं करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दूसरा और ऑप्शन मिलता है फोर सिक्स टू फोटो लाइन, इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे क्रॉप बॉक्स का ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको इसको फिक्स कर लेना है और उसके बाद एंटर बटन को दबाना है। तो अब यहाँ पर देखिए फोर सिक्स साइज के अंदर दो फोटो का लाइन बन रहा है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप लाइन को ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऐड लाइन फोटो के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो देखिए कुछ इस प्रकार से लाइन ऐड होती जाती है। और जैसे कि मैं यहाँ पे डिलीट बटन पे क्लिक करूँगा तो कुछ इस प्रकार से हमारा जो फोटो का जो लाइन है वो यहाँ पे डिलीट हो जाती है। तो देखिए यहाँ पर मैं फिर से ऐड लाइन फोटो के ऊपर क्लिक करूँगा तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पे हमारा फोटो फिल हो जाती है और फिर से यहाँ पे डिलीट पे क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से डिलीट हो जाएगी। एक चीज़ और आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि आप यहाँ पे ऐड लाइन फोटो सभी साइज के यहाँ पे नीचे दिया गया है। वो क्यों दिया गया है? वो इसलिए दिया गया है कि दोस्तों आप यहाँ पे जो भी साइज आप यूज करेंगे उसी फोटो के नीचे ऐड लाइन मिलेगा और उसी ऐड लाइन वाले ऑप्शन को आपको यूज करना है। तो यहाँ पर देखिए आपको पासपोर्ट ए फोर साइज में आपको छः फोटो भी मिलेगा, बारह फोटो आपको फोर सिक्स में मिलेगा, स्टैम्प साइज भी मिल रहा है फोर सिक्स और ए फोर दोनों में। तो काफ़ी सारे आपको पासपोर्ट साइज मिल रहा है जो कि मार्केट्स में, इंडियन मार्केट्स में यूज होता है। और उसके बाद लास्ट में सबसे यहाँ पे बड़ी ऑप्शन मिल रही प्रिंट फोटो, इसके ऊपर एक बार क्लिक करेंगे तो सीधा आप प्रिंट वाले सेक्शन में चले जाएंगे। तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मुझे प्रिंट करना है, ये मैंने सीट बना ली है, तो यहाँ पर इसके यहाँ पे नीचे में मिल रहा है प्रिंट फोटो, सिंपली इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे प्रिंट वाला जो सेटिंग है वो हमारी ओपन हो चुकी है। अब यहाँ पर जो भी सेटिंग होता है उसका यहाँ पे सेंटर फोटो, स्केल फोटो, यहाँ पे स्केल एंड फिट मीडिया कर दूंगा। और यहाँ पे प्रिंट सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पे एडवांस में जाएंगे। यहाँ पर आप अपना पेपर साइज को सेलेक्ट करके ए फोर के ऊपर क्लिक करेंगे, ओके के ऊपर क्लिक करेंगे और फिर से ओके। तो यहाँ पर देखिए आपका पेपर जो साइज है वो आपका यहाँ पर सेलेक्ट हो चुका है। उसके बाद सिंपली प्रिंट वाले बटन में क्लिक करेंगे तो ये आपका जो फोटो है वो प्रिंट हो जाएगा। तो दोस्तों आपने पूरा वीडियो को देख के समझ चुके होंगे कि ये टूल हमारा कैसे और क्या-क्या काम कर सकता है, ये आपने सीख चुके हैं। तो दोस्तों I hope कि आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो अभी के इस दिवाली ऑफर के सेल का लाभ उठाइए, क्योंकि अगर दिवाली सेल खत्म होगी तो उसके बाद आपको इसका प्राइस फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़ हो जाएगा वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ से बढ़कर। ये काफ़ी पैसा वसूल चीज़ है दोस्तों, आपका पैसा वेस्ट नहीं होने वाला है और दो सौ रुपये में क्या ही मिलता है। इसके साथ आपको फोटोशॉप का ट्वेंटी ट्वेंटी वर्जन भी मिलेगा, फुल लाइफ टाइम इसको आप यूज कर सकते हैं। इस टूल का डाउनलोड का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, डाउनलोड कीजिए, इंस्टॉल कीजिए और इंजॉय कीजिए। दोस्तों मैं मिलता हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।